हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bollywood Classroom यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लोग तो आते जाते रहते हैं, पर कुछ लोग पूरी दुनिया के दिलों में अपनी एक अलग ही जगह बना लेते हैं। किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि ज़िंदगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए। इस बात को आज इरफान सर ने प्रूव कर दिया है। हर एक्टर का कुछ फिल्म बहुत ही ज़बरदस्त लगता है तो कुछ फिल्म हमें पसंद नहीं आते हैं, पर इरफान सर एक ऐसे एक्टर थे जिनकी कोई भी फिल्म दिल को बिना छुए जाती ही नहीं थी। उनको बॉलीवुड में क्वालिटी कंटेंट का किंग माना गया है और उनकी एक्टिंग ने पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री के स्ट्रक्चर को चैलेंज किया। उनके इस अकाल देहांत के वजह से पूरी दुनिया को बहुत बड़ा झटका लगा है, पर उनकी शानदार एक्टिंग और ज़बरदस्त फिल्मों ने उनको सभी के दिलों में अमर कर दिया है। वे अगर फिल्म में लीड रोल पे ना भी रहे तब भी उनकी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस उनको मुख्य आकर्षण बना ही देते हैं, जो कि हमें लाइफ ऑफ पाई और स्लम डॉग मिलियनेयर जैसे फिल्मों में देखने को मिलता है। दोस्तों, आज मैं उनके कुछ बेहतरीन फिल्मों के बारे में बताऊंगा जो कि आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि ये सारे फिल्म्स उनके सबसे बेहतरीन फिल्मों में से है। मैं आज आपको उनके 10 सबसे ज़बरदस्त फिल्मों के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, शुरू से शुरू करते हैं। दोस्तों, 2003 में रिलीज हुए फिल्म maqbool एक इंडियन क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसे डायरेक्ट किया है विशाल भारद्वाज ने, जो कि विलियम शेक्सपियर के मैकबेथ से इंस्पायर्ड है। ये एक बहुत ही शानदार फिल्म है दोस्तों, जो कि आपको जरूर देखना चाहिए। उसके बाद नौवीं नंबर पर आता है फिल्म हासिल, और वो भी 2003 में ही रिलीज हुआ। ये फिल्म है दोस्तों स्टूडेंट पॉलिटिक्स और गैंगस्टर के रिलेटेड, जहाँ पे हमें प्यार और पॉलिटिक्स का एक अद्भुत मेल देखने को मिलेगा। उसके बाद सीधे चलते हैं 2012 में, जहाँ पे उन्होंने पान सिंह तोमर का एक बायोग्राफिकल फिल्म किया था, और उस फिल्म के बाद से ही बॉलीवुड इंडस्ट्री में बायोग्राफिकल फिल्म्स को लेके एक अलग ही रेवोल्यूशन शुरू हो गया है, जो कि अब तक कायम है। ये फिल्म एक बागी के बारे में है दोस्तों, जिन्हें हालातों ने एक खिलाड़ी से उनको बागी बनने पर मजबूर कर दिया। ये फिल्म इमोशन और एक्शन से भरा हुआ है, आप उस फिल्म को जरूर देखें। उसके बाद आता है 2013 में रिलीज हुई फिल्म द लंच बॉक्स। ये एक बहुत ही अलग तरह की रोमांटिक फिल्म है दोस्तों, जो कि एक टिफिन बॉक्स से शुरू होता है। उसके बाद छठे नंबर पर आता है फिल्म डी डे, जो भी 2013 में रिलीज हुआ। ये फिल्म देशभक्ति के पागल कुछ सिरफिरे लोगों की दास्तां बताता है। दोस्तों, अगर आप चैनल में नए हैं तो कर लीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए ताकि आप बॉलीवुड की कोई भी अपडेट्स मिस ना करें। पांचवीं नंबर पर है फिल्म पीकू, जो कि 2015 में रिलीज हुए एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। यहाँ पे irrfan khan एक टैक्सी बिजनेस ओनर का किरदार निभाते हैं और ये फिल्म कॉमेडी होने के साथ-साथ एक पिता और एक बेटी की अलग सोच के बारे में डीप अंडरस्टैंडिंग भी देता है। उसी साल 2015 में उन्होंने और एक फिल्म किया जिसका नाम है तलवार, और इस फिल्म को इंटरनेशनली गिल्टी के नाम से रिलीज किया गया। इस फिल्म में irrfan khan joint director of CBI के किरदार में नजर आते हैं और ये फिल्म भी उनके ज़बरदस्त फिल्मों के कलेक्शन में अपनी एक अलग ही जगह बनाता है। तीसरे नंबर पर जो फिल्म है वो है मदारी, जो कि 2016 में रिलीज हुआ।
इस फिल्म में irrfan khan एक कॉमन हैप्पी फैमिली मैन के किरदार निभाते हैं, जिसने अकेले ही पूरे करप्टेड सिस्टम को हिलाकर रख दिया। इस फिल्म में हमारे करप्टेड सिस्टम के काली सच्चाई को एक्सपोज किया है। दूसरे नंबर पर आता है उनका एक ज़बरदस्त फिल्म Hindi medium, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। इस फिल्म में हमें हमारे एजुकेशन सिस्टम के कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है। उसके बाद पहली नंबर पर आता है फिल्म कारवा, जो कि 2018 में रिलीज हुआ और ये फिल्म एक road side comedy drama film है। इस फिल्म में हम जिंदगी जीने के एक अलग ही एहसास को एक्सपीरियंस करेंगे। पर दोस्तों, मैंने उनकी लेटेस्ट और आखिरी फिल्म को आउट ऑफ द लिस्ट ही रखा है। ये फिल्म तो उनके सारे फिल्मों से कंपटीशन के परे है, जहाँ पे हमें अपने माता-पिता के सेक्रीफाइसेस का एहसास होता है। और दोस्तों, मैं आपको और एक बात बता दूं, मैंने यहाँ पे जो भी फिल्मों के बारे में बताया है, ये सारे फिल्म उनके अपने कैटेगरी के हिसाब से सबसे बेस्ट है और इसीलिए मैंने इन फिल्मों को ईयर ऑफ रिलीज के हिसाब से लिस्ट किया है। तो दोस्तों, इनमें से कौन सी मूवीज आपने देख ली है और आपको कौन सी मूवी सबसे बेस्ट लगा वो भी नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।